नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा सात की हिंदी की पाठ्य पुस्तक बाल महाभारत कथा का द्रोणाचार्य पाठ। इस पाठ में हम इसके सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको कर्ण पाठ के सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो अब हम शुरुआत करते हैं इस पाठ की। सबसे पहले हम इस पाठ का सार करेंगे। आचार्य द्रोण महर्षि भारद्वाज के पुत्र थे। पांचाल नरेश द्रुपद भारद्वाज के आश्रम में उनके साथ ही वह मित्र थे। दोनों में गहरी मित्रता थी। उन दोनों में इतनी गहरी मित्रता था थी कि एक बार राजकुमार द्रुपद ने हँसी मजाक में ही कह दिया था कि अगर मैं पांचाल देश का राजा बन जाऊंगा तो आधा राज्य तुम्हें दे दूंगा। शिक्षा ग्रहण करने के पश्चात द्रोण का विवाह कृपाचार्य की बहन कृपी से हो गया और उनके अश्वत्थामा नाम का पुत्र हुआ। द्रोण अपनी पत्नी और पुत्र से बहुत प्यार करते थे। द्रोण बड़े गरीब थे। एक बार उन्हें पता चला कि परशुराम अपनी सारी संपत्ति गरीब ब्राह्मणों में बांट रहे हैं। द्रोण भी वहां पहुंचे, किंतु वहां पहुंचने तक परशुराम अपनी सारी संपत्ति बांटकर वनगमन की तैयारी कर रहे थे। द्रोण को देखकर परशुराम जी बोले, ब्राह्मण श्रेष्ठ, आपका स्वागत है, पर मेरे पास जो कुछ भी था वह मैं बांट चुका हूँ। अब मेरे पास शरीर और धनुर्विद्या ही है। बताइए मैं आपके लिए क्या करूँ? द्रोण ने उनसे समस्त शस्त्रों का प्रयोग तथा रहस्य सीखने का अनुरोध किया। परशुराम ने द्रोण को धनुर्विद्या की पूरी शिक्षा दे दी। कुछ समय के बाद राजकुमार द्रुपद अपने पिता के पश्चात पांचाल देश का राजा बने। इसकी सूचना पाते ही द्रोण को बचपन के मित्र की बातें याद आने लगीं। वे सोचने लगे कि राजा द्रुपद आधा राज्य भी ना दे तो कोई बात नहीं, कुछ धन तो देगा। मन में यह आशाएं लेकर द्रोण द्रुपद के पास पहुंचे और बोले, मैं तुम्हारा बचपन का मित्र द्रोण हूँ। अहंकार एवं ऐश्वर्य के मद में चूर राजा द्रुपद को द्रोण का आना अच्छा नहीं लगा। वे बोले, मुझे मित्र कहकर पुकारने का तुम्हें साहस कैसे हुआ? क्या तुम्हें पता है कि सिंहासन पर बैठे हुए एक राजा के साथ दरिद्र प्रजा की मित्रता कैसे हो सकती है? मूर्ख की विद्वान के साथ और कायर की वीर के साथ मित्रता नहीं हो सकती। मित्रता बराबरी वालों से हो सकती है। द्रुपद की कठोर वाणी सुनकर द्रोण काफी लज्जित हुए, साथ में ही उन्हें क्रोध भी बहुत आया। उसी समय उन्होंने प्रण लिया, इस अहंकारी राजा को सबक जरूर सिखलाऊंगा। बचपन में जो आपस में मित्र के बीच यह बात हुई थी उसे पूरा करके ही चैन लूँगा। वे हस्तिनापुर गए और पत्नी के भाई कृपाचार्य के घर गुप्त रूप से रहने लगे। कुछ समय बाद एक दिन हस्तिनापुर के राजकुमार नगर में बाहर गेंद खेल रहे थे। उनकी गेंद कुएँ में गिर पड़ी। गेंद निकालने की कोशिश में उनकी अंगूठी कुएँ में गिर पड़ी। गेंद और अंगूठी निकालने में राजकुमारों को असफल होते देखकर द्रोण ने राजकुमारों से कहा, राजकुमारों बोलो, मैं गेंद निकाल दूँ तो तुम मुझे क्या दोगे? हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, अगर आप गेंद निकाल देंगे तो कृपाचार्य के घर आपको बढ़िया भोजन कराएँगे। युधिष्ठिर ने हँसते हुए कहा, द्रोणाचार्य ने सींक कुएँ में डालकर गेंद में गड़ा दी और फिर सींक में सींक डालकर गेंद निकाल दी। उसी प्रकार उन्होंने अंगूठी निकाल दी। इस चमत्कार से राजकुमार बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने द्रोण के आगे सम्मान पूर्वक शीश झुकाया और हाथ जोड़कर पूछा, महाराज, हमारा प्रणाम स्वीकार कीजिए और हमें आप अपना परिचय दीजिए कि आप कौन हैं, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं। द्रोण ने कहा, इस सारी घटनाओं को बताकर पितामह भीष्म से मेरा परिचय पूछ लेना। राजकुमारों ने घटना की सारी बातें सुनकर भीष्म पितामह समझ गए कि ऐसा काम तो सुप्रसिद्ध आचार्य द्रोण ही कर सकते हैं। भीष्म ने द्रोण को बहुत सम्मान दिया और राजकुमारों को आदेश दिया कि वे गुरु द्रोण से ही अस्त्र विद्या सीखें। कुछ समय बाद राजकुमारों की शिक्षा दीक्षा पूरी हो गई। इसके बाद आचार्य द्रोण ने गुरु दक्षिणा में अपने शिष्यों से पांचाल राज द्रुपद को कैद कर लाने को कहा। उनके कहने पर कर्ण और दुर्योधन द्रुपद के पास गए, लेकिन शक्तिशाली द्रुपद के आगे टिक नहीं सके। तब द्रोण ने अर्जुन को भेजा। अर्जुन ने पांचाल नरेश की शक्ति को छिन्न भिन्न कर दिया और द्रुपद को बंदी बनाकर आचार्य द्रोण के सामने लाकर खड़ा कर दिया। द्रोणाचार्य ने मुस्कुराते हुए द्रुपद से कहा, हे वीर, डरो मत, किसी प्रकार की कोई विपत्ति की आशंका न करो। बचपन में हमारी तुम्हारी मित्रता थी, साथ साथ हम दोनों खेले कूदे, बड़े हुए। बाद में जब तुम राजा बन गए तो ऐश्वर्य एवं अहंकार के मद में आकर तुम मुझे भूल गए और मेरा अपमान किया। तुमने कहा था कि राजा ही राजा के साथ मित्रता कर सकता है, इसी कारण मुझे युद्ध करके तुम्हारा राज्य छीनना पड़ा, परंतु मैं तुम्हारे साथ मित्रता करना चाहता था, इसलिए आधा राज्य तुम्हें वापस लौटा देता हूँ, क्योंकि मेरा मित्र बनने के लिए तुम्हें राज्य चाहिए ना। मित्रता तो बराबर हैसियत वालों में हो सकती है। द्रोण ने अपना अपमान का बदला ले लिया, अतः उन्होंने द्रुपद को आधा राज्य वापस कर दिया। द्रुपद अपने अपमान की ज्वाला में जलने लगा। उन्होंने दो व्रत और तप के द्वारा दो कामनाएँ पूरी की। एक ऐसा पुत्र जो द्रोण को मार सके, एक ऐसी कन्या जिसकी अर्जुन के साथ शादी हो सके। कालांतर में उनकी कामनाएँ पूरी हुई और धृष्टद्युम्न नामक एक पुत्र हुआ, जो आगे चलकर कुरुक्षेत्र के युद्ध के मैदान में द्रोण के मौत का कारण बना और द्रौपदी नामक एक पुत्री हुई जो अर्जुन से ब्याही गई। प्रश्न एक, आचार्य द्रोण कौन थे? उत्तर, आचार्य द्रोण महर्षि भारद्वाज के पुत्र थे। प्रश्न दो, उनकी किसके साथ गहरी मित्रता थी? उत्तर, द्रुपद और द्रोण में गहरी मित्रता थी।
प्रश्न तीन, द्रोणाचार्य का किसके साथ विवाह हुआ था? उत्तर, द्रोणाचार्य का विवाह कृपाचार्य की बहन के साथ हुआ था। प्रश्न चार, परशुराम अपनी संपत्ति गरीब ब्राह्मणों को दान में क्यों दे रहे थे? उत्तर, वन गमन के उद्देश्य से परशुराम अपनी सारी संपत्ति गरीबों में बांट रहे थे। प्रश्न पाँच, शिक्षा पूरी होने पर द्रोण ने अर्जुन से गुरु दक्षिणा में क्या मांगा? उत्तर, शिक्षा पूरी होने पर द्रोण ने अर्जुन से गुरु दक्षिणा के रूप में पांचाल राज को कैद कर लाने के लिए कहा। प्रश्न छह, द्रुपद ने द्रोण के साथ कैसा व्यवहार किया? उत्तर, द्रुपद ने सत्ता के मद में द्रोण का अपमान किया। प्रश्न सात, द्रुपद व पुत्र व पुत्री के नाम बताएँ। उत्तर, पुत्र का नाम धृष्टद्युम्न तथा पुत्री का नाम द्रौपदी था। अगला प्रश्न है, द्रोण ने कुएँ से गेंद किस प्रकार निकाली? उत्तर, द्रोणाचार्य ने पास में पड़ी हुई सीख उठा ली और उसे पानी में फेंक दिया। सीख गेंद में ऐसी जाकर लगी जैसे तीर और फिर इस तरह लगातार कई सीखें एक दूसरे में डालते गए। सीखें एक दूसरे से चिपकती गईं। जब आखिर सीख का सिरा कुएँ के बाहर तक पहुँच गया तो द्रोणाचार्य ने उसे पकड़कर खींच लिया और गेंद निकल गई। प्रश्न दो, द्रोण के व्यवहार से दुखी होकर द्रुपद ने क्या प्रतिज्ञा की? उत्तर, द्रोण के व्यवहार से दुखी होकर द्रुपद ने बदले की भावना को अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया। उन्होंने कई कठोर व्रत और तप इस कामना से किए कि उसे एक ऐसा पुत्र हो जो द्रोण को मार सके और एक ऐसी कन्या हो जो अर्जुन से ब्याही जा सके। प्रश्न तीन, बंदी बने हुए द्रुपद ने द्रोणाचार्य ने क्या कहा? उत्तर, द्रोणाचार्य ने द्रुपद से कहा, आपको किसी डर या विपत्ति की आशंका नहीं करनी चाहिए। तुमने मेरा अपमान करते समय कहा था कि राजा ही राजा के साथ मित्रता कर सकता है। मैं तुम्हें आधा राज्य तुमको लौटा दूँगा, जिससे बराबर राज्य के स्वामी बनकर हम दोनों मित्र बने रहें। प्रश्न चार, द्रोण से बदला लेने के लिए द्रुपद ने क्या किया? उत्तर, द्रोण से बदला लेने के लिए द्रुपद ने कठिन तप व्रत के द्वारा एक पुत्र व एक पुत्री प्राप्त की। द्रुपद की इच्छा थी कि मुझे अर्जुन जमाता के रूप में मिले और मेरा पुत्र द्रोण को मार सके। पुत्री द्रौपदी मिली और पुत्र धृष्टद्युम्न मिला। धृष्टद्युम्न के हाथों ही द्रोण मारे गए थे। अब हम इस पाठ के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, गुरु द्रोणाचार्य ने किसकी बहन से विवाह किया था? ए द्रुपद की, बी कृपाचार्य की, सी महर्षि भारद्वाज की, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है बी कृपाचार्य की। प्रश्न दो, पांचाल नरेश से कौन मिलने आया था? A Guru Drona, B Drupad, C Maharshi Parshuram, D Guru Kripacharya. इसका सही उत्तर है ए गुरु द्रोण। प्रश्न तीन, द्रोणाचार्य ने राजा द्रुपद से अपने अपमान का बदला कैसे लिया था? ए आधा राज्य छीनकर, बी युद्ध में हराकर, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी ए और बी दोनों। प्रश्न चार, आचार्य द्रोण के पिता का क्या नाम था? A Maharshi Vashishtha, B Maharshi Bhardwaj, C Bhishma Pitamah, D उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है बी महर्षि भारद्वाज।
प्रश्न पाँच, गुरु द्रोणाचार्य की आज्ञा अनुसार पहले कौन गया था? A Yudhishthir, B Bhim, B Arjun, C Bhim, D Drona Duryodhan और कर्ण। इसका सही उत्तर है डी दुर्योधन और कर्ण। प्रश्न छः, राजकुमार की गेंद कहाँ जाकर गिरी थी? ए कुएं में, बी पार्क में, सी महल में, डी जंगल में। इसका सही उत्तर है ए कुएं में। प्रश्न सात, गुरु द्रोणाचार्य ने गेंद कैसे निकाली थी? ए धनुष से, बी सीख से, सी कुएं में जाकर, डी मंत्र पढ़कर। इसका सही उत्तर है बी सीख से। प्रश्न आठ, गुरु द्रोण ने राजकुमारों की शिक्षा पूरी होने पर क्या मांगा था? ए पांचाल राजा द्रुपद को कैदी बनाकर गुरु के पास लाना, बी राज सिंहासन की मांग, सी धन की मांग, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है ए पांचाल राजा द्रुपद को कैदी बनाकर गुरु के पास लाना। प्रश्न नौ, राजा द्रुपद को आचार्य के सामने कौन लाया था? A Arjun, B Yudhishthir, C Bhim, D Karna. इसका सही उत्तर है ए अर्जुन। प्रश्न दस, गुरु द्रोण से राजकुमारों ने क्या सीखा था? ए खेल, बी शिक्षा, सी धनुर्विद्या, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी धनुर्विद्या। प्रश्न ग्यारह, युधिष्ठिर की अंगूठी किसने निकाली थी? ए द्रोणाचार्य ने, बी राजा द्रुपद ने, सी भीष्म पितामह ने, डी परशुराम ने। इसका सही उत्तर है ए द्रोणाचार्य ने। प्रश्न बारह, राजकुमारों ने सारी घटना किसे सुनाई थी? ए महर्षि वशिष्ठ को, बी महर्षि भारद्वाज को, सी भीष्म पितामह को, डी उपरोक्त सभी को। इसका सही उत्तर है सी भीष्म पितामह को। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको लाख का घर पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.